पहला इंकाउंटर कब गुग और पहला डकेट ने बीहड में कब गड़ा हूँ यह जो 116 इंकाउंटर है इसमें भू पर किक्षेंच फायर है या फिर डकेट भी मारे गई ए 116 अ 1 जो 116 अ एक 136 अंशेंट आप में खुद खायर गगे मारे मारे उपर 50 ना कि ना कि ना इना कहा लगी यह कमर पे यह कमर के निच आज टूट गई थी और भी चलने में थोड़ी से दिखकत था तो अज़ी तो आपको पता नहीं चला उस वागी एकदम नहीं लगा कि हमाही लगी इसके लगी यह पता चला गोली चल गी तो वह एक फॉर्टी से बाद आपने लगने के ब अच्छा फोटो आए तो कम से कम लगे मासान पिंग जाए अच्छा इस शिकार तो आप आपने शिकार तो वैसे भी बहुत थारे किये हैं बदमासों की किये लगेतों की है चीक बात है चंबल घाटी जब हम आते हैं तो हमारे जहन में चंबल नदी आती है वहां के बीहड बिहन इस लिए चर्चा में रहते हैं क्योंकी वहां एक ब्रकान के बांसीळां में हम तमाम लोगों के नाम सुने जाते और उनको बहुत glorify भी किया जाता है लेकिन आज मैं आपको ऐसे वक्ति से मिलाने जा रहा हूँ जो इन डकैतों या इन बागियों से निपटते आए हैं लंबे समय तक पुलिस में सेवारत रहे और 116 इनकाउंटर इनों ने किये हैं ठीक मैं कह रहा हूँ 116 कि और भी अब वो लंबी कान ही है वो बताएंगे इसके बाद तो फिर हमने बाद नहीं बद कर दिये लेकिन फिर भी कोई तो कोई मरी जाता था एंकाउंटर होते थे तो फिर ये अशोग भदोरिया जी है अशोग भदोरिया जी आपको बहुत-बहुत स्वागत है डीसपी पोस्ट पैसे पोस्टिंग पूस्टिंग वालियर में ही ती मेरी रही है डबरा में फिर आप बहुत लंबे वक्त तक रहें बहुत काफी रहें काफी रहें और बड़ा आपकी जब आपका नाम गूगल पर सर्च करो तो सबसे पहले यह आता है कि इत्ते इंकाउंटर किये कहां से जरू है सिल्सिलाए जिए जब मैं एस्ट्वेंड लाइफ थी जब मेरी जी तो मेरी फादर भी पुलिसमी थे जब उस समय वो डी एस्पी थे बाद में एस्पी से रिटार हुए तो उनका भी थोड़ा सा रुजान था कि टकेतों के और इनके पीसे तब काफी टकेत थे उ कि एसे ही चले थो बीच में टो पहले मना करतेका रहे जर स्थे सार्विसमी relaxing नहीं आतिहर नहीं के पड़ता थै नहीं करता रह तो मुझे एक रजान था र ऑ कहि कैसे करते कि अभी मैं अपने जाते थे यह जह शाव रहते थे तो मुश्वा लोगा सीथी प्यूरीद जो रेंसम पकड़ कर ले जाते थे थे रेंसम के लिए, किटनेपिंग, हमारे गाउं तो बिंड के पास मही हैं किस उपरा गाउं हैं, अटेर विदान सबाँ हैं, तो वहां पे भी था दस्यू, हाँ, मुझ तो पूरे ग्वाली चंबल संभाग में ही दस्यू बहुत का, तो तो उनको देखा तो मुझे भी लगा कि इनका तो बिलकुल सफाया होना चाहिए, तो फादर के साथ मैं चला जाता था, फादर की पूस्टिंग भी है, इक वाली है, मरेना, और यही रही है, अस-फास, फिर उसके बाद जो है, चौबिस साल की उमर में आप लग गए पुल बहुत बहुत था, और बीच में 1922, एक साल ट्रेनिंग करने के बाद आए, इससे पहले भी हम डैडी के साथ, अपने फादर के साथ, कई वारे इंकाउंटरों में गए हैं, और वहां पार्टिसिपेट भी किया है, मतलब। पहली पोस्टिंग में आपके तब पहली पोस्टिंग, आपकेे टर्स का एक सबसे पहले ऐसे प की हान दॉपिछिय दड़ेमर कृषियए के पहली समय Te Stroh, कइस इंचिए अचिए पहला भी नाम बाला स defald तो दोस्त थे जोनों को बाला सगूदा के नाम से था तो वहनों बहुत आतक पहला रखा था वा डवरा शेत्र में तो सबसे पहले उनका सफाय दिया इसके दीरे दीरे फिर मेरी बढ़ती गई तो फिर मुझे आसपास भी अगर कहीं भी डगेत हों तो मुझे भी बेचते थे आटी डगोईटी का उपरेशन भी मेरी उसमें कर दिया था जैसी मैसेचो को चार्ज लिया तो पिर एक सिलेक्ट करके टीम सिलेक्ट की मैंने पिर टीम को मैंने काफी उनकी फिल्ड टैक्टिस और ट्रेनिंग रेनिंग यह बिएसेप अगेडमी है पास में होंई डपरा के तो महां ले जाके और उनको सबको बिलकुल ऐसा ट्रेनिंग देके तयार करवाया तो ऐसी दस्वारा लोगों की एक टीम होई थी तो जहां भी ज़रूरत पढ़ती ती तो महां भी बेज़ दी अक्रता है अगर जगह अपरेशन में थाने से थाने से बाहर थाने से कोई मतल जबना उसके मेना खाई पीए और वाँ जंगलों में गंदा पानी पीना जिपाना भुखे प्यासे जो भी पिट्व मेले जाते थे जो मिल गया फिर अपना नसूर कर दी जब वो खाना वाना नहीं मिलता था तो पर अपनी टीम मैंसी चार-पांच हम जो गोरिलर टीम जैस हो ऑनगा मरे खाना वालों से खाने की मांगते ओंको को अनको देच के चार नहीं तृटी लेकिन पुलिस्स वाले जाते थे अगर रिसमे तो उनको नहीं देते है ती जी नगे ता गाय से आ गये मेहमान जासे आ गए तो उनको कγα ब्यावी देंगे। बूरा करें के अरे बूले हम भूब के मरें जा रहे हमारे पास कहा है। ऐसे गुपते थे, कई गाओं वाले, बाबा भी कई मंदरों में जैसे कहे, तो मंदिर का जो रहता है, उनने कही के लिए बाबा से गाटा वाटा लियाओ, तो हम लोग बना लाएं, और उनने कही कहा माराज, हम बीभू के मरे जा रहे हैं, हम कहां से देने आपको, और बूर बनके पहुंचाते थे, तो उनको सब सामान भी दे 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 थे, खुद बना के खिलाते थे, और घी भी और निकाल के लिए आते थे किजी भी दो, तो ऐसा चलता था बनता है, अचा आप लोग जो है, इनके लिए ड़कायत शब्द का इस्तिमाल करते हैं, और जो बहुत सार थोड़े अपने सिदांतवादी थे, अपनी लेडिस को परिसान नहीं करते थे, कोई ऐसा काम नहीं करते थे, जैसे गाहों में भी जगड़े हुए तो जगणों का निप्टारा करवाना, ये करवाना, तो पबलिक में उनकी छभी जो गाहों वालों में रोविन हुटकी हो परिसान नहीं करते हैं, तो पान सिंग्त उमर जिसे आपका कभी आमना सामना हुआ है कि वह आपसे पहले, सर्विस के पहले, हमाई पहले ही मतलब, आमना सामना तो जब लगए थे तब सुनते थे, लेकिन उनका वह हो गया था, इंकाउंटर हो गया था, तो ये सारे किससे क आप राशन वासन केरी करते थे या फिर वहां पर जैसे हम लोग फिल्मों में देखते हैं कि मुरगा औरगा गाउं से ले लिया, बना लिया, खा लिया, इस तरह से, हम लोग क्या है कि यह जो अपरेशन किये हैं, जो डगएट थे, इनका गाउंबालों की तरफ काभी जु बड़ा मुश्किल होता है कि इसलिए हम जो जाती थे गाउं में नहीं जाती थे, हम अपना उपरेशन शुरू करते थे रात को 11 बजे, रात में, रात में, रात में 11 बजे हम लोग जाएंगे, पांच कंटे की पैदल चलके, रात के अदेर में और ले जाके, हमें जैसे लो ग्वालियर और इजर, क्याना में, सिवपूरी, इजर मुरेना, इसलिए हमें से लगा हुआ है, अच्छा यह पूरी पाड़ी पाड़ी यहां से आप चलेंगे, बहुत बड़ा हिलाका, आप लोग पहले हम लोग भी 35-35 किलो मेंटर चलते थे, तो कैसे आपको पता कैसे ज और माँ पाड़ी की चोटी पे जाके अपने बैट जाते थे, एम्बस लगा के, फिर क्या सोवे जैसे ही उता था चार बचते, पांच बचते, तो फिर हम देखते थे कहां धुआ उठ रहा है, कहां पानी की जगए, पानी की जगए देखके जाते थे कि वहां उपर से तो इन से हम देखते थे, फिर मालुम चला की यह नहीं है, यह नहीं हुआ, फिर रात में चलके हम दूसरे पहाड़ा पे पहुंछते थे, दूसरी लोकेशन पर, तब ढूण पाते थे हम, और इंफॉर्मर्स का नेटवर्क, फिर इंफॉर्मेशन का नेटवर्क वो अमें इतना बता देता है ता कही नहाँ है लेकिन कुछ गेंग ऐसे हुए जासे गडरिया गेंग हुगा हरी बाबा का हुगा तो जी अमनी लोकेशन नहीं देते थे अच्छा इनकी लोकेशन पुलिस डूण ही नहीं पाती थी और तब ये जी पीए सुपेस वाला सिस्टम नहीं थ तो उनको ऐसे डूणना पड़ता था अच्छा और कोई टीम पुलिस वाली कोई टीम डूण नहीं पाती थी हम ही डूण पाते थे ऐसे हमें चार चार पांच पांच दिन लग जाती थे डूणने में और खाना पिठ्व रहता था उसमें रहते थे रोटी-ोटी रख लेते आप भी खाना बनाते होंगे तो कई रोता होगा दूणा उड़ गया तो नहीं आप तो अपने खाली गंदे नाले का पानी मिल गया पी लिया बतलब हम अपनी आइडेंटी पर नहीं करते थे और आगे अपना चार पांच लोगों पर गोरिला पार्टी रखते थे अगर कोई देख भी लेता था तो उनको देख पाता था तो उन्हें का कि जो बदमाजी गेंगे गुम रहा है तो फिर उन्हीं से पता करवा लेते थे पता लगता कोई लेकिन गाहुवाल कोई नहीं बताता था तो पहली बार आपका बीहड में आपका पहला इंकाउंटर कभ और पहला डकेत आपने बीहड में कम भारा पहला में ब्याची तेरा सी की बात है इससे अपा निस से तेरा सी में पहले डबरा के पास जंगल में न नदी के किनारे हमने बाला सबूरा गेंग का पहले ए 치िक किया ने पुलिस में आने के बात किया फिर उसके बाद ज कि आप पूरी पार्टी लिए तरी दीरे ऐसी करते रहे हैं और आपके सामने जो सबसे खतरनाक ढकायत आपको लगा यार यह बड़ा बदमाश है यह इस से इसको जरूर मारना है ऐसा कोई था ने खतरनाक तो करीब करीब सभी थे बड़े जो गैंग ते कौन से गैंग ते इस जे उसमें क्या जाती वी से इसका था सिर्फ गड़गी और एक दो स्थी थे और कौन सा था ऐसे एक हरी बाबा कौन था हरी बाबा कौन था अच्छा तो उसका भी बड़ा अतंक था मतलब हा उसने भी अपने वहां लाई में छोड़े-छोड़े बच्चों को यह आग में दिया इतना इतना मतलब भी बर्स था उसके बाई ने तो अपना लिंक काड़ के चड़ा दिया तो एसे-एसे-एसे रखे दी रहे तो क्या कहानी थोड़ा सा बताई इसको जी उनकी आपस में जगड़े थे जगड़ों में उनने कई मड़र करे इसके बाद जगड़े में इसकी ने कर विवक्टे उसमें गोथ में शगड़ा के और आगमें शगड़ दिया रतंग़ भी ती है है रतंगड का मंदर पर सी वहां चार बाबाओं को वहां वजाते हुए चार बाबायों के हंत्या कर दी था ती मनि मार दिया था मंदिर भ्रिक तो इस दाइब की ऐसे- फिर वो लिंग क्यों चपिशा लिक तो औरने कोई मनत मानी तो उसमें आपने काट के चपना लिया मतलब हम इ最近 लो ये विए अधी वस्ते हैं है कि तक है कि आप सुनोगे तो अभी किसे रहा जैसे जैसे और तो वो डगेट वो ऐसे किससे बड़े मतला रॉंग्टे खड़क कर देना वाला और डर पैदा करने वाला इससे लोग आख बड़े डर जाते हैं अरी यह तो बहुत ही सलकपन वाला काम है इसके बाद उनका एक भाई जेल में आ गया तो हलाकि उसके तीन चार भाई ऐसे थे वो ऐसी मारे कहेटे एक भाई बचा है बीबी अच्छा अभी वो है अभी भरादी पे वो नहीं परारी पे जेल में जेल में अब क्या से थी अब अब ड़कायत वक्यात तो अब ड़कायत तो सब खेतम हो गए तो कोई खास नहीं बचे एक जब कभी कोई पैदा होता है तो कुछ दिन चलता है अब तो और उस समय जो रहते थे उनकी एवरेज लाइफ क्या होती थी एक ड़कायत की बैसे तो चार या पांस साल रहती थी लेकिन इनकी जरूर पंदरा साल करीवण रही है जे गडरिया गेंगी गडरिया गेंगी और ये वी वैसे विभत थे हैं जे वी वाद्विभत थे इननने तो एक बार तो सड़ी पहन्के आगे बिलकुल लीडीज बन्के आगे मार गए थे इनफॉर्मर को आपके इनफॉर लेके, और उसके घर पास आकर लेटिन करने के बबाद, थो हाला कि उसके घर में कार्ड लगा था पुलिस का पुलिस का, हाँ इसके बावजूद भी, वो साड़ी पेने के आया और मार के आया, और फुलिस नहीं समझ पाई की, नहीं समझ पाई जब तक उनने की लेडी चाहिए तो जान नहीं दिया, और जो है, और आपके गॉली-गॉली समा रही है, गाड जब तक समझ पादे मार के भाग गए, अच् और कितने साल लगे उनको खतम करने में, करीब नहीं, 13-14 साल लग गए, आठ लोग 14 साल तक उनका आप तंक रहा, बाराद, दूनी, और 20, ठीक, उनमें क्या है, कि सब भाई-भाई थे, कोई कजिन भी थे, लेकिन सब भाई थे, और वो दो, तीन, चार और थे, उनके जो मे देवासी हुए, या एक भूबी था, इस ताइप थे, तो इनको हत्यार कहां से मिलते थे, हत्यार थे, अनों ने पुलिस को, पुलिस कस्टेडी में से भागे थे, उनसे छुड़ा लिये थे, अच्छा, उनकी मिर्ची जोंके आँखों में, हत्यार ले थे, एक हमारी एंफ को बार मढे से पुलिस कांस्टेड बना थे, उसको माण़ के उसकी sport स्थार अच फिल्ए ने लिएती और कौन-कौन से थियार हो घ्याते थे? तर में कि उससे स्थार मारु श्री थे तो आपको इसका इस्तिमाल करता है यह नहीं करता? नहीं उसको नहीं लेता कोई क्यों? वह अलग ही उन्हें रख दी इंटीक पीस हो गया है उसने बहुत ज्यादा मार दी कितने मार दी उसने? उसने बहुत सम्त इंकाउंटर अपने उसी से की है तो यह जो 116 इंकाउंटर है, इसमें नंबर आफ इंकाउंटर की एक्शेंज फायर है या फिर डगायद ही मारे गए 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 116 डगायद आप में खुद स्वयम मारे है स्वयम मतला पूरी टीम ने मतला आपकी टीम है इसके लिए आपको बड़ा प्रुश्थाहन भी मिला होगा है सोला गैलेंटरी मेडल गए हमारे राश्टपदी पड़ा सोला बार मिला मिला एक भी नहीं चुकि हमाई पहले बीच में गोली लग गई थी तम एकास साल माई कंगार हम एडमेटर है अध़ शहसाद महीने हो रहा है फिर इसके बाद रेस्ट वेस्ट करते रहे इसके बाद ए संबग हो गए तो दोनों के IG अलग थे तो दोनों IG लड़ाई में मुद्मडर कर सम्पह लगा दिया था यह दो किस्से हो गए मैं बारी बारी सा था पहले गोली लगने वाला किस्सा कब लगी गोली 16 राउंबर 2002 तारीख थी जगे ठीक जानकारी है मेरे बाद ठीक जानकारी है जगे जी गोलियर और चंबल भिंड का छेतर था इंकाउंटर करते हम पीछे पीछा करते वहां तक चल से खेते हैं कॉन सा गैंग त्यव्ट कौश है फिर गोली लगते देन इसमें क्या है कोई वैसलो घर सा बनायता कच्छा है वह इसमें बड़ा था एक यह तास्टायम तो उसमें उसके बच्चे वी थे लेडीस थी एक अब जे नहीं मालूम था गेंग इसमें हैं कि वो खेत में बाजरा को खेत था पगिल में तो अबने कहा कि उसको और अवरत को बापस लोन लिया है निकाल लाएं वो बच्चे को कि नहीं तो इन गोली चलेगी तो यह लोग नहीं हो जा तो उनको दोनो तो फायर पहले ही लगा वो कहा लगी यह कमर पे यह कमर के नीचे अच्छा जैडी टूट गई थी और स्रियाटिक नर्व अभी पी चलने में थोड़ी से दिक्कत है तो जो है इसके बाद फिर एक कि वो गिरे पहले तो हमने कहा उससे तुम्हें गोली लग गई क्या उससे जतेंदर और वो नूर हमाए साथ में थी अब तो उनको अटाने काये थे तो जब जैसी के रहे तो वहां देखे तो आपने पोईशन लिये थे तो वह एक फूटी से में हाथ में थी वह एक ब्रस्ट दिया तो ब्रस्ट में तो पता नहीं चला उस वर्ट एक दमनी में लग तब तक वह पैर समाल नहीं पाया ना तो आप गिरे गिरे जैसी तो वह सामने दरवाजे के सामनी दिख रहे थे वहां से वह एक फूटी से में से गोली लगने के बाद आपने लगने के बाद दो तीन तो वहीं सपर्ट पही दरस्ट आई हो गए थे अच्छा बस्ट में ब आपको गोली लगी हुई। आपको जो है घसीट के दोनों छो हम पकड़के में होम बैं के बाद हम आपकेशे मेंुप से रहे हुगा। एक बर भी ऐसा ख्याल आए कि आज यहां से बच्चे जाना बड़ा मुश्किल है। अभी नहीं आया, अब इसके बाद क्या हुगा, कि हम इनको बताते रहे, वो पार्टी दर से आओ, जे दर से आओ, अच्छा हो, उनको आवाज लगाते रहे। इसके बाद भी पुरा अक्टिव करते रहे। इसके बाद आद गंटा जे गोली चलती रहे। इसके बाद हमें ध्यान आया, एक दीवाद थे अडिसनल एसपी, वहां बालागाट में, तो उनको ऐसी गोली लगी थी, उनके पैर में लगी थी, नेक्स लाइड के उसमें, तो बिलीडिंग कारण मर गए, तो पर मैंने काई एकसी बिलीडिंग हो रही है। तो और सेट से, आदे गंटे बाद, आदे गंटे तक आप जो है, कमांड देते रहे, फायर करते रहे। उमार साथ वे एक और अनूप था, वह थोड़ा काहमा तो उसमें साफी ऐसी बरके, थो और मर चुके थे वो फकड छूटके आ गई थी, और भी मतलब एक दो बच्चे तो गोली चलती रहे। फिर चार-पांच गटे लग गए आने में, और ब्लेडिंग हो रही है। ब्लेडिंग बंद कर दी थी मतलब, यहां आके जब फोला ने डॉक्टर ने, तब एक दम बि पल्स पैंतीस रह गई थी, मतलब दिखाओ कि थोड़ी सी लेट और हो जाते, लेक्टर लोग ही बता रहे थे, कि पल्स अकर थोड़ी सी और आपको बिलकु जाने ही वाले थे, और जब आप अस्पतार में आए तब आप बेहोश हो चुके थी या आपने वो देख रहे थे हम, हमने भी जो हमने अपने जो बहरवाले या जो रिष्टियार जो देख रहे थे, मिलने वाले, उनको देखके हम जड़ा थोड़ा से मुस्कराए कि इनको जी नहीं लगए कि हम हो गए, कि जब दिलेरी का है, बस वसी ही समय महसूस हुआ था, कि एक्सीज बिलेडिंग से इसा नहीं हो कि कॉलैप्स हो जाए, तो फिर घर और, तो घर पे कैसे पता चला लोगों को पत्मी, बच्चे, फिर वो सेट से, सब्चे के पता लग गया तो मेसेज थी बोपाल, तब बोपाल सिर्ट होने का चल रहा था, तो बच्चे वगएरा सब ही थे, तो वो सारा आप का क्या उस समय इनका गैंग खतम ही और कब तक था, डगयतों का अतंग कब तक था, बस उस दिन हम जाने वाले थे, हम बोपाल से चुटी लेके, एस पी साब ने का कि जी अभी डील में, इस का वो कर लो, तुम जा के पकड़ छूट जा, तो इस गया इसके बाद कल चले जा टा, लेकिन उस से पहले गोली आ गया, फिर कब तक रिलाज चला, फिर हम पांचा महिने तो वहां रहे, डिली में, सब गंगाराम में ले गाए, याए, आए, जी थी, हम आ गया थे, डीजी आ गया थे, सीम कौन था, था, खिर आय थे, आये थे आपको, देखने आए, आथे तो वही आ गय थे, गंगाराम में नहीं, गोलियरमी आ गय थे खिर आप गंगाराम कब गय है? दिल्ली कियादा उनको लगा कि जादा है उनने का कि हड्डी टूड़ गई थी? हड़ी जेवपूरी टूट गई थी फिमर और सियाटिक नर्व कट गई थी और वो सियाटिक 80% डैमेज हो गई थी तो वो क्या है कि उनने का कि यह काम नहीं करेगा यहां तो बिलकुल इस टंग काटना पड़ेगी तो आप वहीं ले जाओ यह जिस नर्व की बात कर रहे हैं बदरिया जी यह बहुत ही महत्पूर नर्व होती और अगर इस पे चोट लग जाए या कट लग जाए तो फून ऐसे फवारे की तरह निकलता है और इसको रोकना बड़ा मुश्किल हो जाता है तो फिर गंगाराम मे को भग चुके थे पुलिस की आँखों में धूल मिर्ची जोंके राइफल लेके तब तक और फिर आ गए थे हां तब तक और आ गए तब तक उदर एक उदर का हो गया था काफी मतब सक्री हो गए थे हम जब गए तब तो यह डर गए थे तरके इनना स्रेंडर कर दिया था आपके आपसे तरते थे हमाई उपर पचास लाग इनाम रख दिया था तो यह आपको बात जब पता चली तो आप पेपरों में आ गई ती काफी हां इस पेपर में और समय क्या एक बस किड्नेपिंग कर ली दिनों है तो हुआ उन्हें उन्हें आता है कि वही है बदमास सुबही साला तो टूट गई लंगडा तो हो गया है अब हमारे जब गोडी लग गई तो उनने एक मन कमसकर लड़ू मांटे थे अच्छा एक मन लड़ू मांटे थे तो अच्छा यह यह इस सब ऐलान होते थे आप जाते थे इंकाउंट्रों काउ अच्छा एक मन कभी नहीं लगा बल्कि जो इनको और मोटिवेट करते रहते थे जो अगर कोई देखते हैं तो इसको अटा देते थे तो अच्छा देखा कि दर रहा है कि जैसे एक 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 उंटर हुए है उसमें गोली चली और उसके लग गई बैसे एक दो तीन हमा सब तो यह पिरा था तो जोड़ा सो अच्छा कियोंकि आप जित्त और सो धी तर सब बिल्कुल ऐसे होते था किसी के भी लगे जा हो आज़ ऑख दो पार outta 2 फी बिल् plates dw character OF और वी क्नले नहें एक गए मौनें एक तो बहुत देते हैं गाली, और गुस्सा आती है, जो आती है, एक बार तो एक बार का वाक्या आया है, हमाई एडिशन एस्पी थे, वो भी थे साथ में, अच्छा, अर डियाईई से रेटार हुए, तो हम लोग यासी जा रहे थे, चार दिन हो गए थे, चार दिन करीबन गु तो गर्मी के टाइम था, तो एक तालापसा था ठोटा, पाड़ियों के बीच में, पानी बहुत बारा था, उन्हा के जी अच्छा है, आपन नहा लोग, तो हम लोग सम नहाने रखे, दो संत्री लगा दिये थे, कि देखना, इंडिया कहतों कही लाका है, तब तो गैंग आ नहा है, तो उन्हार पॉलिस भाले भाली सुरू करती हुद आ शुरू करते हैं, वो भी नहीं देख पा-वाले बॉशिली, जाली सीरा देखना ही, इझली समय होते हैं, तो कि लेटर मदोनी आइस सब्धारा हुद हो है, फार रही हो पा ओष्वा ल retail के आपनते हां, उन्हा अपनी पर थे आप नीचे रहोंगे, तो ऐसा एक फस गय थे, संत्री जो आपके ध्यान नहीं देखा है, तो बड़ी क्लास लगाई होगे अपनी, आपके बादे क्लास तो कुछ लगाई थे, अमने गाली बात इसलिए पुझी लें, क्योंकि ये बड़ा सामान ने हो गया यह बला दो और गेंग अखेंग। अटां के सिंक्ट हुआ था। इस तो फैसे इनकाउंटर हुगा थे गहल हो गया। इसमें हुआ है यहां ऑई जी साफ भी साथ में थे। उमने संगी हुआ ए आफ वह गया। जब आफ इसको अस्पतार मैं पहुचा दो। तो उनने से कही उसको ठाके अस्पदा ले चला। उससे कही रविजा तो मारेंगे नहीं, नहीं बोले सहब आप मैं बचूँगा नहीं, आप तो एक काम करना तो उससे पूछा उनने आई सेमने, कि बता थे ही कोई अक्छा है बता, तो उनने का मेरी मुचों उंची कर देना, मनने का अच्छा, फोटो आए तो कम से कम लगे मासान सिंग जे अच्छा, अच्छा, तो उसकी मुचे बड़ा वो अली बात है कि अगरी चादी है, अगरी चादी है, उसने का तो मेरी मुचे उपर कर देना, फिर हमने दो सपाईयों से का कि इसकी मुचे अन्टे लगा के तो उनने उसकी मुचे यजी करके फिर उसके फोटो में डोगा तो बच गया होगा, नहीं मैं बचा नहीं है, अच्छा यह कि मेरी मुचे उपर करके फिर फोटो में रख लगा, तो यसे है कि कई ऐसे मतलब यसे कई है, और जो ये मुचे उची कर देना, और भी विसे एक जगह और बहुत पहले की बाद एक चतरफूट साइट का था तो हम लोग दो यह तीन लोग थे ज्यादा नहीं पे असी गये थे तो हम लोग गये थे फायर आयर करते रहे उसमें ज्यादा मतलब मुने थी तो फायर आयर करते रहे बिद्किया जाए गया कार्टेज भी कम मतलब ख॥ायर के भी होगा उसके भी ख॥ायर को भी ख़तम होगा तो उसना कहीं कि बंदु के क्या मार रहा है कि दम ओदो पकड़ अभर मार आओ तो आम उसके पहले चितावनी देते होंगे, शरेंदर करने के लिए कि जाते ही धर्द्र दर्द्र बंबया वाला स्टाइल में नहीं होता जैसे फिल्म हुआ करते है ना जो पिक्छरों में कि लिया ठोग दिया अपन पहले मोगा देते हैं कि समर पड़ करते तो खाय को मारो अच्छा जैसे आपने बंबई आले उसका जिक्र के आपके उपर वी 2002 में फरजी इंकाउंटर का 2004 में नहीं 2002 में ही आप सब्सक्राइब वही तो इंकाउंटर के रहे हैं वो जो गोली जो गाउंवाला मर गया था अच्छा उसी में जवाब को भी गोली लगी थी नहीं उसमें गोली नहीं लगी थी गाउंवाला के इसमें मरा गाउंवाला जैसे डके नो इसे इंकाउंटर चल रहा है और उसने डके ने गाउंवाले को इस चक्र में कि पुलिस का इन्पॉर्मर है। इसने हमें खवाई खावर दे ली। तो उसको मार दिया। उसको मार दिया। ठीक है कहां वाले भी समझ गए कि रखेंदों ने मार गए। इसके बाद आई जी आई जी को लड़ाई थी। अब वो था इलाका दूसरा। मुचंबल का है। हम थे इंग वाल इसके अगुषे है। तो उसके जाके वो और उसके जो पिताजी थे नवाब सिंक इसके बाद जो ता। उसके गले में जाके ऐसे करके और रोनी लगे। किये, लगे मुझे मालूमित तुर चंता मत कर! तेरिए बेटे को किसने मारा है, जाम इनने छोड़ूंगा. जब वुषमल से डूरे चा-वालों से डी तो वट निया मारा है, वुट टीम आई ती वास को उब भॉघाने मारा है उसको मैं उसको नouched चोड़ूंगा . और जे वो करके तो उन्हें वो कदमा कायम करवा दिया फिर आप 2004 में बरी हुए 2004 में फिर हम केस लड़ते रहे पूरा केस लड़ा तब तक सर्विस में नहीं तब सर्विस से हट गए थे नहीं सर्विस में थे तब तब यह जाते थे अपन गाउंटर तब तक तो आपके पर रही है तब तो रोक लगी तब तो हमें वो कर दिया था हाला कि में केस लड़ते तेले के सस्पेंट कर रहे थे तो और इसमें भी बेश्य का बड़ा केस है जब जादा जी हो गया ना केस तो नहीं का इनका चालान करो। अला कि कोई चलाएन लाइक नहीं थी हुद लड़ाई की चकर में आई जीतर पाटी और बेजर रहमन जिनाम इनकी आपस लड़ाई थी इस दोनों की लड़ाई की चकर में उनने केस खिलाब कायम कर दिया अमने का दम अधियार जमा करदोuma है के लियार के कांगा ही एवार काटना पड़ीता दस-पंदऱे दिने फरार रही का कटनो सब परिम्ने फरारी काना पड़ी नि करें कटा जाथ मिलीक कर फिरह जांग गवल खमेहे हां वो फुर वुमने दहां सोंस दी देखार, का इता हमारे पास बहुत भैपन है, राइड कारते हैं। हमेरे पास यह उतेवी भैपन हैं आपके जिले में भी isn औग होगे। हमारे तू-इंच मौंटर में भी थी। कहाँ के बाता थी तूंधार नीक च्ता करें। तो इनके हथियार क्या करते थे उनकी हाथा जब तो जाते थे जब तो जाते तो फिर फरारीमे रहे 15 दिन फरारीमे 15 दिन और अब कहा कोई कि framing कए क्पूई पुलस प्र चाल Saget來 न तो मानफों को में देडी करनेंगे तो उचे कर देंगे डीजी सापको भी कह दिया था और हमने किसी को भी आपने सस्पेंड करा या कुछ करा तो आप सुच लेना आप तो सीधे ही जो भी अपनी लिखा पड़ी है करके और अपना चालन पेश कर दो पहले तो थोड़े से बोले कि कैसे नहीं करोगे और जो जो करेंगे थोड़ी उन्ने भी करें घृमाटो तो देख लो आजा जाओ हम टू-इच मोर्टर का देते नहीं फूर और अड़ाई देते हैं तो अब तो ले रहे यह सी कैसी बात कर रहे है तुम तो पूलिस मॉप्झ करवाया मालम है और कौन से नेता है नेता भी लगे थे इसमें नेता ही तो बहुत लगे थे इनने बहुत बिदानसवा में सबके कुड़ते फाट डाले बहुत बिदानसवा में उदम करा इनने तब इसे तो काइम करवाया नेताओं का क्या मक्सद था आपके पीछे लगने का नेता कुछ जलते थे कुछ वैसे थे कुछ डखेतों के अमदर्थ थे अच्छा वोट वोट चाहिए रहते हैं उसमें के आप डखेतों के नाम नहीं बता रहे हैं अठीक अच्छा थे लगए हमनका के देख लिया है मंत्री और सताब जी एक्सप्रेस आएगी सनिवार के दिन करेंगे अपर अपनी इंफोर्मरों को अमने बुला लिया तो 50 लोग बंदू ले लेके इंफोर्मर आगाए थे संद नजी के कनारे और इनको खुबर मिल गई डीजी साब को भी उनने की अर्जित बड़ा उल्टा हो जाया का जिए इनने गर कुछ कान कर दिया तो उल्टा ला रहे हम लोग चहुदा लोगों की टीम थी चहुदा पंदर लोगों की सब सभी थे पिर ये केस से आप लोग बड़ी हो गें फिर आपने चार्ज ले लिया फिर हमने इसमें करा पिर हमारी एंटी सेबिटिक बेल हुई बेल में भी बहुत लोगों करे मतलब दो साल तक वह आप इस तरह से परेशान रहें फिर उसके फिर से चार्ज लिया फिर जिस सब जगर बढ़ हुई तो फिर उन्हें याद आ गई हमने तो इनने भी काई आप कुछ मत करो बहुत हो गया जिए जब राहता फेल गया तो राहता फेल हो गया और नहीं तेरे जगुद ऐखटे तो उनके लड़ाई गुर्जर गैंग लड़ता था तो गुर्जर लोग बहुत फरार रहे पुलिस भी साथ में रही उनके मानने के लिए लेकिन उनका कोई पता था नहीं लगपा रहा है मेरा हाथ सवाल है कि जैसे मूम्इई में होता था कि गैंगवार होती थी तो सबस्टे gives the quality work लोग भी बंदूग लेकी निकल गाया थी अच्छा फर वो कंड लोगां तो पिर आपको वापस लेया पर से लिए फ़र माना पैर नहीं yap तब तब-दोस्य पर दो दीन उसमें तैयर करे कि जैसे पहाड पर चड़ना हो तो वो ऐसे करके कले देते थे अफ़ा दो लोग बना दे तो बैठ जाते थे थोड़ा उससे सारा लेकर पहाड पर चड़ जाते थे तो आपको बार कहा देना चाहिए थे मेरे पैर में गोली लगी है खूब काओ लेकर नहीं मानते थे चले चलो आते हुए उनको लगता था कि कर ले गए यह फिर आपने फिर से इंकाउंटर की फिर इंकाउंटर करे उसके बाद ही किया जब गुरी लग गई तब इसका किसका जे कड़डिया कर तो कितने लोग मारे इसमें उसमें पहले साथ- प्रीम में ही वो पैदा किये इंफॉर्मर से फूट पड़वाई दो गेंग करवाए एक के भाईयों-भाईयों में फूट डालो राज करो बो करी तो फिर पहले एक मारा पांच है जब गोली-गोली लग गई तब यह दूसरा गेंग भी ड़के मारे सरेंडर हो गया था फ वक्त लोगों बनवाई कम से कम बनवाई होंगे 20-20 हैं और जो जिनके जो हमाई इंफॉर्मर मर जाते थे तो उनके बच्चों को भी एंबाल फॉलिसमें करवा देते थे इसलिए लिए लोसमें बिस्वास करते थे इंफॉर्मर भी और सब बहुत हैं जाएंगे तो हमाई जाते हैं कि अब कुछ नहीं है माई आपकी वह से पहले तो आपने फिर चार के बाद फिर इनकाउंटर शुरू किये तो कब तक करते रहे दकैतों का सफाया फिर आठ तक करीवन हो गया था साथ आठ तक करीवन थोड़े रह गए थे तो पुर चुटपूट चुटपूट पर करते रहे बस चलता रहा फिर चलते रहे करते रहे फिर कभी ऐसा आपना सामना हुआ गोली आई हाँ आपना सामने तो हुआ कई बार आप एक इंजिनियर को पकड़ ले गाए तो एक रेल्वे इस्टेशन है वो छावई ने बंद रहा है यहां का क्यों कैसे पाटर केंदर सरकार की प्रापर्टी और राज में ठकाईतों क्याता है बंद रही यह तो बड़ा अपने आप में दुरलब चीज है पाटर खेड़ा है फिर कैसे उसको खुलवाया फिर बात में मर गया तो इंजिनर को तो पर अपने ही चुड़वाया था छूड़ गया था इंक लेकिन बहुत है यहाद बहुत है उसके प्लास्टिक के बोरे में रैंसम लेते थे एक एक करोड ली है उसमाने में हाँ एक करोड ली है बहुत ही सुनने में तो हमको तो सुनने में इतना जो है और मतलब रिस्की और मतलब दिलेरी और मतलब जो भी शब इस्तमाल करने लग कई बार ऐसा होगे कि भगदर में आपके पास आ गए आपने उसको दोड़के पकड़ लिया उसने आप पर फायर किया हूं अमने पता लगा कि वी इंजिनियर को पकड़के रखे हैं जो लोग गेंगे तो हम लोग उने का अपचुंकि वो इंजिनियर वैसे ही हो गया था वो आपके चाह के तो आज़ा हमाइए पास पुलिस हैं पुलिस हैं तो वो हमाही तरह पना आते हुए ठकेतों के पास ही बग़ए हैं अच्छा अब बर्धी में तो रहे नहीं होंगे हैं नहीं हम लोग बर्धी में भी थी तो पही उन पर ज्यालदा विस वास कर रहा था चा तकायद के दोस्ती ही कर लेती थे तकायद उसको जो दैराम करके था एक ड़रिया वो बिलकुल ऐसा कर दीता था पकड़के के जो जाती थे वो समझती थे जो बड़ा धर्मातमाजमी है और बड़ी मज़ूरी में कर रहा है और रैंसम की रखम भी निकली तो वो उनको बताता पुलिस का ये उनका है ऐसा धर मन्दिर में जाएगा ज्यूसमें जाएगा मतला उनहें लगता है कि जैत बहुत अच्छा अदमी है खुझ भूंकर जाएगा उनको खिलाएगा तो उनको उसके ही यीद कहाती थे पर क्या हुआ थे व भागा उनकी तरफ नहीं शुट पाया उस ताइम पर हम चलाती ही रहा है उनकी तो आजा आजा पूस चला गया उनकी संग है पर दुबारा में चुड़ बाइदा बाद में बड़े दिल्चस्प किस्से है और आप जो है फिर जब ये नकसल खतम हो गया तो फिर आपको कहा पोस्टिंग दी गई फिर में दीगी बालगाट कर दिया नकसल ही नकसल ही नकसल ही रहा हर टाइम आप एडवेंचर में ही रहे पहले भी हमने यहां जब यह सब अरीवाव kiejवेंटना चांटवाड़ा घंट लाइड़ में थे नकाटाइम से लिए तुम्ह।हाठ्य शिंग पर नहीं विंटी ख्रशनी चेकोर रहा है यह रहे से नहींग कराते हैंógर्शल कांटर में बूंचल अब पहाले भी हमेंसा महां किसम क्वाएशल के नकीन है मल्य हैं संठी बोलते थे तो अमें कार्टूसों की कमियमी नहीं नहीं रही और चाहिए एक से तालीस कभी आप इतना किस्ता बता रहा है तो बड़ा दिल्चस्पी हो रही जानने में भी मुझे तो इंट्रेस्ट इतना ज्यादा आ रहा है आपकी बाद से दर्शकों को भी मुझे लगता है इतना ही जो है इंट्रेस्ट आएगा यह जो गोली कहते बहुत लोग कहते कि जो एक से तालीस से निशाना लगाना मुश्किल होता है तो यह बात अपुआ है कि उसकी गोली ऐसे करके जाती है नहीं नहीं जित अपुआ है लेकिन वो यह राउंड करके जाती है मतला राउं आप उसमें मुख कर दूना गोमा दो हम यह तो स्टाइल हमें तो वैसी हुई तो हम तो दो फोट उपर उपर उचके और ऐसे माल देते थे एक फोटी सेवन से जैसे नीचे कोई है अपने यहां से दिखनी रहा तो उचकेंगे और उदर से यहां से मार देंगे पायर मार देत से उपर जाके हमें तो बहुत हो गई तो सुई टांग दो आप तो सुई में मार देते थे बोटल का डखन टूड़ देते थे 47 से उसका निशाना सब्सक्राइब बिलकुल असल लगता था बिलकुल बोटल का उपर को निकलता था अच्छा है और आपकी टीम में जो लोग अच्छा थे उनके भी निशाने अच्छ थे बड़यां सब पर अलग अलग थी आपके पास 47 रहती थे हमेशा एक वारमादा उसके पास भी एक से तालीस थी बाकी मतलब एक पर एक ही रहती थी थे एक 47 इन पहसा लार देते थे इंसास रहा गई इंसास देने लागे किसी प पर बाराबूर भी थी तो बड़ा दिल्चस्प रहा आपका प्रोग कर गया है मजह आता था इसमें और जो सरेंडर करना चाहता था तो सरेंडर भी कराते हैं और फिर उसके बाद फिर आपकी फाइनली आपकी डार्लिंग जमा कप करा ली गई किया जमा तो फिर हमने जब रे हैं 2017 को और अब 2017 से 2023 चल रहा है जब मैं आपका इंटर्वी कर रहा है अला कि हमें गर्मेंट दिया है PSO दिया है सुरक्षा मिली है अभी थ्रेट आपको मारते हैं पूरे रिस्तियारों को घरवालों को सबको थ्रेट है कि आपने जिसके मारे हैं तो पता लगा हो बहुत से तो कसम खाके गए हैं जो कि हमें को मार के ही लोडेंगा भी लोडे नहीं है अभी भी कुछ है अभी भी कुछ है जो उनके साथ के हरी बाबा के दो तीन है इधर गड़ी किया के है हरी बाबा को भी आपने मारा उसको कहा मारा उसको रतन गड़ी की माताब ना मंदिर के पास मंदिर के पास एक नाखाड ताल जगह है, वहीं के जंगल, रतर्विड़ा के जंगल है, बहुत बढ़ा जंगल हो दो तो उसको वहाँ पर आपने मारा, तो उससे भी आखरीक्षा पूची थी? नइ आखरीक्षा पूची फिज़ेए उससे तो डकेळ बन के गूली चली थी, डकेळ डकेळ उना. कैसे? रकेद, हम लोग भी कहा है कि उसका ऐसा समराज था कि उसका एक भाई रहता था जेल में, तो जो भी Ransom Ransom की बात और जो कुछ शुड़ा नहीं की तो जेल में बात हो जाती थी वो अपने ख़वर बेज़ देता था, और उसका इतना बड़ा नेटवर्क था कि हमाई अगर जाड़ी दर से तीस किलो मीटर अंदर गुजी जैसे, तो उसको पता लग जाता था कि पुलिस आई. कौन से साल में उसका एंगाउंटर किया आपने? जे इसका किया रहा है. 90 में. 90 में? तब तो फोन ओन भी नहीं होता था तो उसको कैसे पता लग जाता था? नेटवर्क, इतना नेटवर्क रखते हैं आदमी चला जाएगा, आ जाएगा. तब कुस्मा नाइन भी फक्कड भी उसके साथ में थे. कुस्मा नाइन के नाम सुना हुआ है, एक फक्कड राम आसरे और फक्कड. इस सब ड़केत थे? अच्छा, फिर जो है, आप जो है, उसको पर आप लेटर पैट थे सबके. अच्छा, रस्वी समराट, फ़लाने रामा सुरिफ अक्कड, कुस्मा नाइन. अच्छा, वो आदेशारी करते थे? हाँ. जब आपको उपर 50 लाग कही नाम भी रख दिया था, तो फिर उसको आप लोग ढ़केत बनके पहुँचे? पुलिस की गालिस नहीं है? पुलिस की गालिस नहीं है, हमने भी एक गैंग वाला रख छोड़ दिया. मतलब ज़ी गोरिला वाला गैंग बोई घुमता रहा है. और एसलार थी एक हमारे पास. और बता दिया कि ये गुजरों का गैंग है, गुजरों का. और ऐसी एक दो हरकते भी करवा दी, फायर फायर कर दिया, किसी को पकड़ ले गए. और उनके पास एक बड़ी बंदू के असलार है, तो अरिवाबा ने सोचा कि इनकी असलार छुड़ा देंगे और इनको मार देंगे. अच्छा. बो जी चक्कर में थे, अपन जी चक्कर में थे कि इनको किसी में दो पकड़ लेंगे. पकड़ने कोशिस? पकड़ने कोशिस करी थी तो उसने तेज था वो अरिवाबा उसकी जो तीन से छे राइफल थी उसका इतना बड़ा बड़ वो टोड़ दिया था उसने, मतलब हटा दिया था. तो थी छोड़ी सी थी पता नहीं पड़ती तो उसने तो भी दो गोली मारती थी एक हाथ में लग गई एक पाउं में लगी. कितने लोग थे वो दोगी, वो भी दस थे करीवें. हम लोग साथ आड़ थे. तो आपने उनको रोखने कोशिश की या पहुंचते ही वो फायर करने लग गए? उसमें जी बोला कि ठीक है चलो पंडित जी आ रहे हैं, हरीवाब पंडित हैं, तो उनने गए कि गैंग वाले प्रश के लिए जुका। जके रहे हैं, जो पाँ डाँ जुके गां के लिए जुका। जो पीछे वाला तो यहार थे जुकेगा, या तो पकड़ ही लेंगे, इसको हरीवाबा को दवुच लेंगे, और बागी फायर कर देंगे शरूट। तो जयसे नीचे जुका तो उसमे पड़ा गोली ठोकी दी अ…. ॉख्माइ वो तो असिरवात नहीं देने जर्चा इनका इनका इसनार चिलने के मुट से- इसनार चील लेए तो उसना गोली चलाई? वो उसना गोली चला दी तो एक खोंगी। ज Southern होंगी जो अंत जो करने को हुगा नीचे दवाया दा तो हाथ में लगी फिर उसने थोड़ी सी कोसिश करी फकड़ लाए तो एक और दे दी उसी नहीं तब तक कोई समझे नहीं पाया कि जेता पाल चुने गया तर नहीं डाल दी तब उसने कही कि महारो इनको सुम तब आप कहा थे हम सब वहीं थे तो आपको प हएं पूड़ी उपर करके इनके ऊपर जिसे अपना पांच उपर के उपर से थोड़ा से करके भाइर किया पूरे ब्रस्ट दिया तब मुँ समझे के फुलिस है जब ब्रस्ट किया ही और हमने का एस पी को आलिया है यहां से कितना अश्ब भी निया से आना यहां तो जो सबको कह दिया कि तुम्हे करना तुम्हे करना और उसको आप यह भी कह रहे हैं ज्यादा पूलिस है यहां पर उसको भ्रहम भी दे रहे हैं तो दे रहे हैं कि तुम इधर से घरना तुम इधर से घरना है तुम इधर से घरना है और है आप लोग पाची चेले हैं हम लोग छही नहीं लगा बाद में मरा तक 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 फायर करता रहा अच्छा वह इसको भी लगे फायर करता रहा दमदार था और उसके गैंके वह भी लगे फायर करें बहुत दिन मुझा अपने वेरी लाइट चली तब उन्हें लगा कि पोलिस है और एक फॉर्टी सेवन चली ब्रस्ट चल अधिक अंदिय कोई दो इसे आपके वी कारियर मी ऐसे रहा उतल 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 आप रोने बाद किया प्लान है तो नेटागिर्य और गर्मी के बार यह का है तो बहुत घुनेस काफी है अचे रहे नेटागिर्य मेर अच्छली बाद कि टिक्रष रहनें हम गय थे रिटारम्न के तब इनने आसो असन दे दिया था शिराज जी ना शिराज जी ने बीजेपी से लिने गए निकाली था हमने कम से कम हजार दोजार गाड़ी ओगी यहां से वहां तक वाली अठेर माँ पूरा करके अठेर विदान सबाके लिए तो नहीं जिकर दिया था कि इस बार अरविन के आपके उसमें बैठ जाओ मतलब लड़ो लड़ो मत अगली बार हम ठेकर दे देंगे अरविन भदोरिया जोगा के प्रत्याशी है फिर उसके बाद इस बार क्या किया अपने अपने उन्ने दिया नहीं फिर हमने का क्या क्या कि हम तो कांग्रिस में बीज में आ गए थे बी सिंग ते माई अच्छी सम्मंन रहे अपने दिगविजा सिंग जी से बहुत अच्छी रहे योगई ऐंटीटा कहीती में करते रहते तो की बार टिकट नहीं मिल पाए तो इस बार टिकट नहीं मिल पाए थे रिद्ट आइंट पर कड़ पाए जो इसए की वाई तो आपक्य बहुत सारे insights पता चले, बहुत सारी किससे, कहानिया, नहीं अभी तो time नहीं है, आप बैठो तो आप सुनाए, दो तीन picture बनाने वाले भी आए, तो अभी तो अपने इसी लिए, हाँ, दे दिया था कि मैंने कहा जान दो अभी ticket ticket का, हाँ, दे कर दें तो इसके बात का, सरगनाओं से encounter, बागियों के साथ उनकी जड़प, और जो जंगल की कहानिया, मेरे लिए तो मैंने पहली बार इस तरह की कहानिया सुनी, कि कोई डगायत किस तरीके से operate कर रहा है, उनका operation area कैसा है, आप कैसे tackle कर रहा है, कि कोई इतना भी है कि लिंग अर्पित कर दे रहा है देवी को काट करके, तो इस तरह की कहानिया बीहड में बहुत दबी हुई है, और लेकिन आज आपके उससे जानने को मिला, और ज्यादा तर क्या होता है कि बीहड में ज्यादा glorify, डकैत या जो दस्यू सरगनाया जिनको बागी कहते हैं, वो हुए, बढ़ा अच्छा लग कमेंट करके जरूर बताइए, मेरा नाम है विनोपाइंडे, मेरे साथ केमरे के पिछे मेरे साथी करम जीत है, देखते रहे हैं दीललन टॉप, चुनाओ यात्रा में आपको हम इस तरीके के किरदारों और इस तरीके के हिरोस से भी मिलवाते रहेंगे, शुक्रिया आप